Hi my beautiful people, कैसे हैं आप सब लोग? आई होप आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। आप सभी लोगों का बहुत स्वागत है ट्रिपल वन TAROT चैनल के अंदर। और आज का वीडियो होने वाला है next seven day and you, अगले सात दिन और आपका भविष्य। अगले सात दिनों में आपके साथ क्या होने वाला है, क्या कुछ घटने वाला है, इसके बारे में हम आज बात करने वाले हैं। चाहे अगर लव के लिहाज से कहा जाए तो लव के लिए बताऊंगी, करियर के लिए आए तो करियर के लिए बताऊंगी, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं। और भाई आप पिताजी का नाम लें, गायत्री मंत्र पढ़ें, अल्लाह पाक का नाम लें, जिनको भी आप मानते हैं प्लीज़ ले लीजिए, क्योंकि भगवान हमारे प्यारे सब एक ही हैं, ठीक है जी। चलिए शुरू करते हैं। और अगर गायत्री मंत्र आता है तो भाई गायत्री मंत्र पढ़ लें, या फिर आप लोग जो हैं कोई भी प्रेयर कर सकते हैं, ठीक है जी। चलिए शुरू करते हैं। प्लीज़ एंजल्स बताने की कोशिश करें व्यूवर्स के नेक्स्ट सेवन डेज कैसे जाने वाले हैं। एक कार्ड ही गिरा है यहाँ पे। नेक्स्ट सेवन डेज, अगले सात दिन कैसे जाएंगे। एक कार्ड, मैं एक ही कार्ड बोला था और एक ही आया। Wow, this is something really very beautiful. Five of pentacles, ten of rods, the hermit, hmm, Taurus, Virgo, Capricorn, Aries, Leo, Sagittarius and Virgo. Okay, hmm, three of swords, ace of swords, ace of wands, ठीक है। थ्री कार्ड्स और निकालते हैं। प्लीज एंजल्स बताएं next seven days of viewers. Bottom of the deck, nine of pentacles, star, oh my god, oh my goodness, ठीक है। हम्म, पंगे बहुत चल रहे हैं ना आपकी जिंदगी में। ओके, अगर आ, मैं पहले थोड़ा सा करियर के बारे में बताती हूँ, फिर थोड़ा लव के बारे में बताऊंगी, और फिर एक जनरल चीज़ भी आप लोगों को समझाने की कोशिश करूँगी।
अगर आप लोगों का दिल निहायती दुखा हुआ है बुरी तरीके से, चाहे जॉब को लेकर के, हाँ पहले मैं जॉब के लिए बता रही हूँ तो जॉब के लिए बता देती हूँ। अगर आप लोगों को नहीं समझ में आ रहा है कि आपका पैसा रुक क्यों नहीं रहा है, चीज़ें सही क्यों नहीं चल रही हैं, क्या कभी मेरी ज़िंदगी में कोई तरक्की होगी, क्या मुझे कोई अपॉर्चुनिटी मिलेगी, क्या मुझे कुछ ऐसा मिलेगा जिसकी वजह से मैं आगे बढ़ पाऊँ या फिर नहीं, मतलब अगर आपकी ज़िंदगी ना फाइनेंसेस और करियर और पैसे को लेकर के, सेविंग्स को लेकर के रुक सी गई है ना, मतलब एकदम थम सी गई है, तो आप लोगों को टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, आप लोगों को बर्डन लेने की ज़रूरत नहीं है, बिकॉज हमारे पास यहाँ पे ace of swords and ace of wands दोनों ही कार्ड आए हुए हैं और दोनों एक ही चीज़ बताने की कोशिश करते हैं दैट आपको रहने की कोशिश करनी है होपफुल, आपको अपना दिल नहीं दुखाना है। हो सकता है इन सात दिनों में ना आप लोगों का दिल दुखे छोटी छोटी बातों को लेकर के, हो सकता है आपके कोई कज़न वगैरह या फिर कोई आपके रिश्तेदार वगैरह ऐसे हों जो कि आपको चिढ़ाने के लिए बोले अरे देखो उसकी फलाने की तो ऐसे ऐसे नौकरी लग गई, हमारे ऐसे बेटे की तो नौकरी लग गई, आपका बच्चा आपकी बेटी इतने समय से, मतलब इस तरीके का किसी तरीके का पीयर प्रेशर बन सकता है। तो आप लोगों को क्या है, नेगेटिव होकर के इस चीज़ के बारे में सोचने की ज़रूरत नहीं है। क्यों? क्योंकि बहुत जल्दी आप लोगों की ज़िंदगी में किसी तरीके का अच्छा जो है अपॉर्चुनिटी आने वाला है इन योर करियर, ठीक है। तो बर्डन लेने की ज़रूरत ना करो, बर्डन ना लो, थोड़ा सा इस बर्डन को लेस करके आगे बढ़ने की कोशिश करो। फॉर श्योर आपकी ज़िंदगी में एक अच्छा बदलाव आएगा इन योर करियर, ठीक है। अब हम बात करते हैं लव की। अगर किसी को उनके पार्टनर किसी दूसरे लव इंटरेस्ट की वजह से या फिर किसी और वजह से छोड़ करके गए, पहले अगर मैं बताऊं लव इंटरेस्ट के बारे में, यानी कि अगर किसी और के प्यार के लिए आपको छोड़ के गए हैं तो फॉर श्योर आपकी ज़िंदगी में कोई न्यू लव आ रहा है बहुत जल्दी। और क्योंकि यहाँ पे हमारे पास टू थ्री ऑफ सोर्ड्स के कार्ड आए हैं, मैं यहाँ पे दो अलग अलग सिमिलर कार्ड्स का डिफरेंट डिफरेंट है किसी ले लेती हूँ ताकि एक तरीके की कंफर्मेशन हो जाए, ठीक है, क्रॉस चेक हो जाए और वही चीज़ आ गई यहाँ पे, ठीक है। तो नेक्स्ट सेवन डेज जो है मुझे ऐसा लग रहा है कि आपकी ज़िंदगी में कोई न्यू लव आने वाला है with a beautiful commitment, with a beautiful proposal, ठीक है। तो आपको होप रखनी चाहिए। अगर कोई पर्सन अपनी फैमिली की वजह से अपने आप को गार्डेड अप करके बैठा है, देख लेना दोनों कंडीशंस के अंदर थोड़ा डिफरेंस करने की कोशिश करना। फर्स्ट कंडीशन मैंने आप लोगों को बताई थी, अगर आपके पार्टनर किसी दूसरे के प्यार के लिए या फिर किसी थर्ड पार्टी की वजह से आपको छोड़ के गए हैं तो आपकी ज़िंदगी में कोई न्यू पर्सन आ रहा है with the same expectations, with the same love interest and with that kind of pamper and you know energetic vibes. अगर कोई पार्टनर आपको छोड़ के गया है या फिर ऑन एंड ऑफ कर रहा है from your from your relationship, from your life, just because of their parents, their finances और the many matters, then definitely ये बंदे ने आपको गार्डेड अप करके रखा हुआ है और ये अपनी गार्डनेस खोलेगा और हो सकता है ये पर्सन आपको कॉल करे, मैसेज करे, ठीक है, किसी तरीके का कम्युनिकेशन हो सकता है। क्योंकि यहाँ पे जो है।
कार्ड भी आया था knight of pentacle, that means धीरे धीरे ही सही बट किसी तरीके की अच्छी चीज़ की शुरुआत आपकी ज़िंदगी में हो सकती है अगर आपका पार्टनर किसी मजबूरी में आपको छोड़ के गया है, जानबूझ के छोड़ के गया है तो फॉर श्योर ये नहीं कोई न्यू पर्सन आ रहा है, ठीक है, जिसकी वजह से आपका दिल बहुत ज़्यादा दुखा है, लेकिन अब कोई न्यू आएगा तो वो उस चीज़ के ऊपर हील करेगा, उसको उसके ऊपर मरहम लगाने की कोशिश करेगा। बट अगर आपकी ज़िंदगी में कोई ऐसा बंदा है जो कि आपको किसी तरीके की प्रॉब्लम की वजह से छोड़ के गया है, किसी तरीके की मजबूरी वश आकर के आपको छोड़ के गया है, then definitely someone new from your someone, तो ये बंदा आपकी ज़िंदगी में आ रहा है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट सेवन डेज मुझे थोड़े से हेल्थ इश्यूज लग रहे हैं, हो सकता है आप लोगों को किसी तरीके के हेल्थ इश्यूज आए, सर में दर्द, पेट में दर्द, किसी तरीके का जुकाम, खांसी या फिर किसी तरीके की वॉमिटिंग का इशू, वर्टाइगो हो आपको, ठीक है। तो इस तरीके का थोड़ा सा मेरे को लग रहा है। लड़कियों को मेंस्ट्रुएशन में किसी तरीके की प्रॉब्लम हो सकती है, तो ऐसा कुछ तो मुझे यहाँ पे लग रहा है। इंटीग्रेशन एंड कंपैरिजन, ठीक है, तो हो सकता है आप फिर लोगों से कंपेयर करना शुरू कर दो, हो सकता है किसी तरीके का स्किन डिसऑर्डर हो, स्किन डिजीज होने के चांसेस हो, तो आपको ऐसा लगे कि यार मेरे साथ ही क्यों सब कुछ इतना ज़्यादा ख़राब होता है, ठीक है। लेकिन मैं आप लोगों को बता दूं आपके साथ ख़राब नहीं होता है, एक्चुअली कुछ चीज़ों को हम अपने आप मैनिफेस्ट कर लेते हैं, आपको सिर्फ और सिर्फ अपने आप को हील करने की ज़रूरत है, ठीक है। Bottom of the deck totality, पूरा का पूरा आपको अपने आप को हील करने की ज़रूरत है, ठीक है। तो नेक्स्ट सेवन डेज बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट और अहम होने वाले हैं। नेक्स्ट सेवन डेज में किसी तरीके का अच्छा कमिटमेंट, किसी तरीके का अच्छा प्रपोजल या फिर किसी तरीके की अच्छी अपॉर्चुनिटी आपकी ज़िंदगी में आने वाली है। लेकिन शर्त है कि आपको होपफुल रहना होगा, आपको कुछ अच्छा सोचना होगा, तब जाकर के चीज़ें सही होंगी, ठीक है जी। अदरवाइज तो प्रॉब्लम क्रिएट होती ही चली जाएगी। ओके, चलिए इन नेक्स्ट सेवन डेज के लिए एंजल्स की तरफ से क्या मैसेजेस हैं वो चेक इन करते हैं। मूनोलॉजी से भी चेक इन करेंगे। और जोडियक वीडियोस आप लोग हर, हर वक्त बोलते रहते हो गाइस, जोडियक रीडिंग्स जो है फरवरी की वो मैं करूंगी और वो इंस्टाग्राम पे मैं अपलोड करने वाली हूँ एक दो दिन में। अगर आप लोगों ने मुझे इंस्टा पे नहीं किया हुआ है फॉलो तो आप मुझे फॉलो कर लें वहाँ पे, ठीक है। तो फैब के लिए जोडियक रीडिंग्स मैं वहीं डालूंगी, ठीक है। Okay, so we have a year from now, ठीक है। तो जो इतने सालों से प्रॉब्लम चली आ रही है आपको उसको रिकंसिडर करने की कोशिश करनी है, बहुत जल्द वो चीज़ें सारी सही हो जाएंगी। अगर अभी भी आप अपना दिल ऐसे ना की तरफ लगा के बैठे हो ना, अभी भी आप अपना कंपैरिजन किसी और से करते हो, दैट मीन्स कि आप ग्रेटिट्यूड फील नहीं करते हो, दैट मीन्स कि आप पॉजिटिव रहने की कोशिश नहीं करते हो, तो चीज़ें खराब होंगी। तो आपको वो सब नहीं करना है। फिर है हमारे पास अबेंडेंस। दैट मीन्स अबेंडेंस तो आपकी ज़िंदगी में आएगा ही, आपको अच्छा सोचने की ज़रूरत है। हो सकता है इतने समय से जो चीज़ें ख़राब चल रही हैं वो सही हो जाएं, या फिर इस 2021 में किसी तरीके का अच्छा काम हो आपकी ज़िंदगी में, ठीक है। दोबारा से सोचने की कोशिश करो, अपने नेगेटिव थॉट्स को नो बोलो, ओके, और अबेंडेंस आपकी ज़िंदगी में आएगा, थोड़ा सा इंतज़ार करो, ठीक है। So this is all about today's reading. I hope आप लोगों को पसंद आई होगी रीडिंग। अगर आई है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और इसी तरीके की रीडिंग देखते रहने के लिए मुझे कमेंट सेक्शन में येस नो ज़रूर बताएं। <laughs> चलिए अपना अपना ध्यान रखें। किसी भी तरीके के PERSONAL PAID READINGS session लेने के लिए आप लोग मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हैं या फिर आप लोग मुझे आ, बता सकते हैं मेल करके। अपना अपना ध्यान रखें। बाय।